Good evening to all. काफ़ी दिनों बाद मैं ये वीडियो लेकर आया हूँ एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल के स्टाफ के लिए। हालाँकि मुझे एक वीडियो एनपीएस पर बनाना है जो पेंडिंग है। हालाँकि कई लोगों ने एक्टिवेट भी कर लिया होगा, फिर भी कुछ लोग पूछ रहे हैं कि सर कैसे करना है, स्पेशली शिफ्टिंग को लेकर के। तो जो एक नोटिफिकेशन आप लोगों के साथ सर्कुलेट किया गया है एनपीएस वाला, वैसे तो उसमें स्टेप्स दिए हुए हैं सारे, बिल्कुल क्लियर है पीडीएफ, वो सारी चीज़ें उसमें एक्सप्लेन की गई हैं कैसे करना है। इवन फिर भी देखा जाए कि आप लोग अगर नहीं कर पा रहे हैं तो मैं उसको बता दूंगा। बात करते हैं शिफ्टिंग, जो जिनका जैसे ऑलरेडी कहीं प्राण नंबर अलॉट हो चुका है, यानी जो सर्विस में पहले थे, जो कहीं ना कहीं चाहे स्टेट गवर्नमेंट की सर्विस में हो या सेंट्रल गवर्नमेंट के किसी दूसरे डिपार्टमेंट में हो और ऑलरेडी उनका प्राण नंबर वहाँ जनरेट हो चुका था, तो उनको क्या कराना है, शिफ्ट कराना है। वहाँ से उनकी मैपिंग होगी इस डिपार्टमेंट में। तो उनके लिए सिंपल है, उसी में एक शिफ्टिंग की हार्ड कॉपी, एक पेज उन्होंने अटैच किया है, उसको सही सही फिल कर लें आप और फिल करके उसको मेल कर दें। जो उन्होंने वेब एक दी है, एक मेल आईडी और आई थिंक कुछ वेबसाइट जैसी कुछ है, उस पर मेल करना है उसको, या प्रिंसिपल को आप दे दें, वहाँ से भिजवा दें, तो वो आपका शिफ्ट हो जाएगा। उसमें आपको ऑनलाइन नहीं भरना है। जैसे पहले जब हम लोग ज्वाइन किए थे तो उस समय सिस्टम था कि ये काम ऑफिस स्टाफ का होता था। हम लोगों से ऐसे ही जैसे क्या होता था कि हार्ड कॉपी में प्रिंट आउट इसी का निकाल कर हम लोग पेन से भर के जमा कर देते थे। उसके बाद ऑफिस स्टाफ जो है वो उसको ऑनलाइन करता था। लेकिन अभी इधर दो तीन वर्षों से क्या हुआ है कि इन लोगों ने ई प्राण जारी करने का एक प्रावधान बना दिया है कि जो टीचर या जो भी स्टाफ है, मतलब जो भी स्टाफ है, वो खुद अपना प्राण नंबर जनरेट करेगा, उसको सब्सक्राइब करेगा, तो उसका पूरा स्टेप बाय स्टेप दिया गया है। अब हम बात करते हैं जो नोटिस ये आज आई है इसके बारे में। यह है income tax की नोटिस। वैसे तो होता यह है कि टीडीएस जो है हर एम्प्लॉय का काटा जाता है हर मंथ की सैलरी से। अब वो आप किस कैटेगरी में आ रहे हैं, कितनी सैलरी आपकी बन रही है, उसके हिसाब से वो टीडीएस डिडक्ट होता है।
लेकिन आप लोगों ने ज्वाइन किया था जुलाई, मतलब जून में ज्वाइन किया है तो जुलाई से मान के चलिए सैलरी आपकी आनी स्टार्ट हुई है। कुछ दिनों की जून की भी आई होगी निश्चित तौर पे। अगर हम जुलाई को कंसीडर करें तो जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, नौ महीने। तो आप जो सैलरी लेंगे वो इस फाइनेंशियल ईयर में, यानी ये जो वित्तीय वर्ष है इसमें नाइन मंथ की आप सैलरी लेंगे। अब ये डिपेंड करता है कि आपकी पर मंथ ग्रॉस सैलरी कितनी बनती है। मैं ग्रॉस की बात कर रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। जो आपको मिल रहा है मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। अभी जो अलाउंसेस हैं वो अभी आपको मिलेंगे, आपके अकाउंट में आएंगे। और अगर ये सारे जो पेंडिंग अलाउंसेस हैं ये इसी फाइनेंशियल ईयर यानी इकतीस मार्च से पहले अगर आपके अकाउंट में आते हैं तो आप पूरी अपनी सैलरी कैलकुलेट कर लीजिए कितनी हो रही है। अगर आपकी सैलरी साढ़े सात लाख से ऊपर हो रही है, इधर जब से मिलना आपको शुरू हुआ है, जब से भी, मतलब जून के कुछ दिनों में जो भी आपका अमाउंट आया हो, फिर जुलाई, अगस्त, सितंबर जो भी है, मार्च तक, इकतीस मार्च, तो कैलकुलेट कर लें कि कितनी बनेगी। जैसे आप अपने, अभी आपके पास सिर्फ बेसिक और डीए आ रहा है, आप अपने प्रिंसिपल से या स्टेट सोसाइटी से बात कर लें कौन-कौन से अलाउंसेस अभी आपको मिलेंगे, तो कितनी आपकी ग्रॉस सैलरी पर मंथ बनेगी जा कर के, तो इधर पूरा आपका इकतीस मार्च तक कितना पैसा बनेगा। अगर वो साढ़े सात से कम है तो आपका जीरो टैक्स है इस फाइनेंशियल ईयर का, ध्यान रखिएगा। उसी की इन्होंने बात करी है। <coughs> पहला पॉइंट है कि income tax declaration form has been activated on the H R H R M S portal. All the employees are advised to fill and submit their tax declaration for the financial year 2024 to 25. यानी आपको टैक्स डिक्लेरेशन भरना है। टैक्स डिक्लेरेशन का मतलब आपकी इनकम कितनी है उसके हिसाब से इधर आप पर टैक्स कितना बन रहा है, कितनी टैक्स लायबिलिटी आपके ऊपर बन रही है, कैलकुलेट कर लीजिए। और अगर आपके ऊपर टैक्स लायबिलिटी ज़ीरो है तो ये उसमें जो है पूरी अपनी हर मंथ की इनकम दिखा करके ये डिक्लेरेशन फॉर्म भर दीजिएगा, ठीक है। फिर इसके बाद वैसे इस साल मुझे लगता है आप पर टैक्स नहीं पड़ेगा, क्योंकि नाइन मंथ में मुझे नहीं लगता साढ़े सात लाख से ऊपर, इधर मैं मतलब बात कर रहा हूँ पीजीटी लेवल तक की, जो प्रिंसिपल वाइस प्रिंसिपल हैं उनका तो ज़्यादा बनेगा जा कर के। आई होप पीजीटी लेवल तक नौ महीने में नहीं कोई जाएगा, जहाँ तक मुझे लग रहा है। फ़िलहाल अपनी देख लीजिए, कैलकुलेट कर लीजिएगा। अगर ऊपर जाते हैं तो फिर आपका जो टैक्स कैलकुलेशन होगी वो तीन लाख से शुरू हो जाएगी। मतलब जो न्यू रिजाइम है, न्यू टैक्स रिजीम जो अभी आई है, उसमें तीन से आई थिंक सात लाख तक पाँच परसेंट है और सात से दस लाख तक दस परसेंट है। तो फिर वो टैक्स लाइबिलिटी आपके ऊपर बनेगी, क्योंकि साढ़े सात तक आपके ऊपर कोई टैक्स मतलब टैक्स दे नहीं है, लेकिन उसके ऊपर अगर एक भी रुपया जा रहा है तो टैक्स आपके ऊपर बनेगा, ध्यान रखिएगा। तो ये आप कैलकुलेट कर लीजिए अपना कितना क्या बन रहा है। फिर उसके बाद अगर आपकी सैलरी उससे ऊपर है तो फिर टैक्स आपका कैलकुलेट होगा तीन लाख से तीन लाख के ऊपर की इनकम है। ओल्ड टैक्स रिजीम में ढाई लाख है, और लेकिन ओल्ड टैक्स रिजीम कब होगा, मतलब उसमें पाँच लाख तक की ही इनकम में टैक्स मतलब आप वो कर सकते हैं, अगर पाँच लाख से नीचे है तभी। तो न्यू के अकॉर्डिंग ही करिएगा, और सेविंग अगर आपकी है तो पाँच के अकॉर्डिंग कर लीजिएगा, जैसा हो आप ये बात पूछ लीजिएगा, क्योंकि टैक्स के बारे में अगर समझना है तो उसका मैं अलग से वीडियो एक बना दूंगा कि किस में फ़ायदा होता है, क्या चीज़ें हैं, क्योंकि ओल्ड टैक्स रिजीम जो है उसमें तब फ़ायदा है अगर आपकी सेविंग्स हैं, आप बचत कर रहे हैं देन. और न्यू में तब फ़ायदा है अगर आपकी कोई सेविंग्स नहीं है, तब जो है आपको न्यू में जाने से फ़ायदा है। तो ये हुई टैक्स की बात। तो पहला है, मतलब मेन है इस नोटिस का मतलब आप उस पर अपनी इनकम कैलकुलेट करके उस डिक्लेरेशन फॉर्म को भर के सबमिट कर दीजिएगा। <coughs> दूसरा है, in case of non submission of tax declaration form by the concerned employee, TDS will be deducted from the salary as per rate applicable under the income tax. और अगर आप टैक्स डिक्लेरेशन फॉर्म नहीं फिल करते हैं तो फिर हर मंथ आपकी सैलरी से टीडीएस काटा जाएगा। यह सुविधा इसी फाइनेंशियल ईयर की है, लेकिन अगली बार अप्रैल से तो आपका टीडीएस कटेगा ही, चाहे आप डिक्लेरेशन फॉर्म भरें या ना भरें। क्योंकि इधर इसलिए क्योंकि इन्होंने भी कैलकुलेट किया होगा कि भाई आपके ऊपर टैक्स लाइबिलिटी बन रही है कि नहीं बन रही है, क्योंकि इधर आपने देखा जाए तो अप्रैल मई जून आपकी सैलरी नहीं आई, अगर उधर भी होता तो निश्चित तौर पे टीडीएस आपका काटा जाता। टीडीएस कितना कटता है इसके लिए भी है, आप किस स्लैब में आ रहे हैं। आई थिंक टीजीटी और पीजी, टीजीटी का जो टैक्स कटेगा टीडीएस वो आपका अप्रैल से कटेगा, अभी तो नहीं। अभी अगर आप इसको भर के दे देते हैं टैक्स डिक्लेरेशन फॉर्म और अगर टैक्स लाइबिलिटी आपके ऊपर नहीं बन रही है तो इट मीन्स आपका टीडीएस नहीं कटेगा, लेकिन अप्रैल से निश्चित तौर पे कटेगा, किसी का तीन हज़ार किसी का चार हज़ार ऐसे वो कटेगा।
तो ये भर दीजिएगा, अगर नहीं भरेंगे तो फिर वो अभी काटना शुरू कर देंगे। कह रहे हैं दूसरा point, in case of non submission of tax declaration form by the concern employee, TDS will be deducted from the salary as per rate applicable under the income tax. Procedure for submission of income tax declaration is as follows. इन्होंने स्टेप भी बताया है। W W dot octopod dot C O dot in website पे जाकर आपको क्लिक करना है, अपने मोबाइल नंबर और पासवर्ड से लॉगिन करना है, सेलेक्ट फैकल्टी डैशबोर्ड, उस पर जाना, sorry, maximize the user academics tab by clicking on plus sign on the right side of the screen, start session, select administration on the left side panel, tax declaration. वहाँ पर आप लोग इसको सबमिट कर सकते हैं। इससे पूरा हो सकता कुछ इन्होंने ऐसे बनाया हो कि ऑटो जनरेट हो जाए कि जब इस पर आप करेंगे लॉगिन आपकी सैलरी, आपका पूरा डेटा I think उनके पास होगा, तो इसमें कुछ ना भरना हो। लेकिन आप लोग हमें बता दीजिए, क्योंकि मैं तो लॉगिन कर नहीं पाऊँगा इसको, क्योंकि मैं उसका एम्प्लॉई है नहीं हूँ नहीं, तो इसमें जो लॉगिन करेगा उसी को पता चलेगा कि आखिर उसमें क्या शो हो रहा है। तो एक बार आप बता दीजिए कैसे कि ऑटोमेटिक सारी इन्फॉर्मेशन आ रही है, खुद भरनी है। तो मेन है आप इस डिक्लेरेशन फॉर्म को सबमिट कर दीजिए, सबमिट कर देंगे ज़्यादा बेटर है। अगर उसमें, क्योंकि ऐसे हो सकता है जब इन्होंने अगर ऑटोमेटिक कर रखा है इस साइट पे जा कर के, तो हो सकता है आपकी इन्फॉर्मेशन उसमें भरी हुई हो, बस उसको केवल मैच करना हो और सबमिट कर देना हो शायद, बट मैं कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन उसको एक बार देख लीजिए। चौथा पॉइंट है, in case of any assistance employees can contact support team by sending an email at. इसमें अगर कोई दिक्कत है तो इस पर कांटेक्ट कर सकते हैं, मेल सेंड करके आपको कोई समस्या आ रही है, इसको एक बार चेक कर लीजिए और हो सके तो मुझे बता दीजिएगा कि क्या उसमें आ रहा है, जिससे कि मैं अदर जो भी हैं उनको गाइड कर सकूं। तो अब हम बात करते हैं कि जो पेंडिंग अलाउंसेस हैं आपके, हो सकता इधर इस मंथ से देने लगे वो आप लोगों को, अगर ये हैंड ओवर कर देंगे स्कूल को तो पेंडिंग अलाउंस आपके मिलने लगेंगे। अब बात आती है जब आप एनपीएस सब्सक्राइब करेंगे तो एनपीएस में देखो ऐसा होता है कि उसमें आपका बेसिक और डीए का 10% कट के आएगी सैलरी। जो भी आपका बेसिक और डीए अभी आ रहा है, जितना भी बन रहा है, जो भी है, उसका 10% आपका उस प्रान नंबर में जमा होगा, वो कट के सैलरी आएगी। और अप्रैल से मान के चलो 3 से 4 हज़ार आपका ये टीडीएस कटेगा। तो मोटा मोटा हम ये हिसाब लगा सकते हैं कि जितनी सैलरी आपको अभी मिल रही है, केवल बेसिक और डीए आप लोगों को मिल रहा है, तो मिलेगी उतनी ही, ये मेंटली आप प्रिपेयर रहिए।
बाकी यह है क्योंकि वो एनपीएस आपका जब खुलेगा तो एनपीएस का भी एक नियम होता है, एक रूल होता है कि जैसे कि ये क्या करेंगे, एनपीएस जब आपका ओपन होगा तो हो सकता है ऐसा करें कि जब से आपकी ज्वाइनिंग है उस मंथ का भी काटें और इधर का भी काटें, तो जब तक आपका पिछला रिकवर नहीं हो जाएगा तो हो सकता एक मंथ में दो दो यानी बीस परसेंट भी काट सकते हैं। जैसे मान लो अगर आपका प्रान नंबर जनरेट हो चुका है और उसको उन्होंने सबमिट कर दिया और लगा दिया आपकी सैलरी से उसको अटैच कर दिया, तो नवंबर की जो सैलरी आएगी तो वो दस परसेंट कटेगी। प्लस हो सकता, मैं इसलिए श्योर नहीं हूँ क्योंकि नया डिपार्टमेंट है। केवीएस नवोदय में तो क्या करते हैं कि वो काटते हैं उस मंथ का भी और पिछला भी काटते हैं जब तक पूरा रिकवर नहीं हो जाएगा। जैसे आपको जुलाई की सैलरी में नहीं कटा क्योंकि तब जनरेट ही नहीं था, अगस्त की सैलरी, सितंबर की सैलरी, अक्टूबर, तो ये चार महीने जब रिकवर हो जाएंगे तब तक हो सकता है बीस बीस परसेंट काटे। तो ये चीज़ें हैं। तो जो भी अलाउंसेस आपके पेंडिंग हैं तो वो जब इधर आपका दस परसेंट ये कट के और उधर टीडीएस कटेगा, तेरह चौदह हज़ार रुपये लग आ, मान के चलिए आपका दस परसेंट, जैसे सैलरी आपकी अगर सिक्सटी सेवन आ रही है तो सात हज़ार ये और तीन हज़ार दस हज़ार तो कट के इधर आएगी सैलरी, जो भी होगा।
तो ये है, इसके लिए प्रिपेयर रहिए आप लोग। और बाकी ठीक है, इसको कर लीजिए। ये एक और income tax तो देना ही पड़ता है। अब हम ही लोग भरते हैं पचास पचास हज़ार, चौवन चौवन हज़ार रुपये, तो ये तो एक उसका पार्ट ही है। अब गवर्नमेंट जितना देती है कहीं ना कहीं से वो वापस लेने का भी प्लान करती है। तो ठीक है, कोई दिक्कत हो तो पूछ सकते हैं आप लोग मुझसे। बाकी मैं एनपीएस पे वीडियो मुझे बनाना है, कुछ चीज़ें हैं जो लोग पूछ रहे हैं, मैं बना दूंगा उस पर। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।